Hello friends, welcome to my channel. आज हम भारत के केंद्र शासित प्रदेश और राज्य एवं उनकी राजधानियों की चर्चा करेंगे इस वीडियो में, और यह static generalknowledge है। तो सबसे पहले हम भारत के राज्यों के बारे में बात करेंगे। लास्ट ईयर क्या हुआ कि जम्मू और कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश बन गया, तो उस समय पहले उनतीस राज्य थे, लेकिन जम्मू और कश्मीर के केंद्र शासित प्रदेश बनने के बाद अब भारत के राज्यों की संख्या अट्ठाईस हो गई है। तो सबसे पहला जो हमारा राज्य है वो है अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश है, अरुणाचल प्रदेश की capital ईटानगर है। हमारा नेक्स्ट राज्य है असम। असम की capital दिसपुर है। इसके बाद हमारा तीसरा राज्य है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश है हमारा तीसरा राज्य। आंध्र प्रदेश की जो capital है वो हैदराबाद है अभी इस वक्त, लेकिन आंध्र प्रदेश की प्रस्तावित capital अमरावती है, क्योंकि आंध्र प्रदेश से अलग होकर दो जून सन दो हज़ार चौदह को तेलंगाना एक अलग राज्य बना था। तो उस समय आंध्र प्रदेश की capital भी हैदराबाद थी, लेकिन तेलंगाना की capital भी अब हैदराबाद कर दी गई है। लेकिन प्रस्तावित capital इसकी अमरावती है, जो कि इसके दस साल के बाद आंध्र प्रदेश की capital बन जाएगी। और हाल ही में कुछ चेंजेस भी हुए हैं, जैसे कि जो विशाखापट्टनम है वो आंध्र प्रदेश की एग्जीक्यूटिव capital होगी, अमरावती आंध्र प्रदेश की लेजिस्लेटिव capital होगी, और जो कुर्नूल है वो आंध्र प्रदेश की जुडिशियल capital होगी। हमारा नेक्स्ट राज्य है बिहार। बिहार हमारा नेक्स्ट राज्य है बिहार, और बिहार की capital पटना है। इसके बाद हमारा नेक्स्ट राज्य है गोवा, और गोवा की राजधानी पणजी है। नेक्स्ट हमारा राज्य है झारखंड, और झारखंड की राजधानी रांची है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट राज्य है गुजरात। गुजरात की राजधानी गांधीनगर है। नेक्स्ट राज्य है हमारा हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला है, लेकिन हाल ही में थोड़े दिनों पहले हम हिमाचल प्रदेश की एक नई राजधानी बनी थी जिसका नाम है धर्मशाला। हमारा नेक्स्ट राज्य है केरल। केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट राज्य है कर्नाटक। कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु है। हमारा नेक्स्ट राज्य है हरियाणा, और हरियाणा की राजधानी चंडीगढ़ है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट राज्य है मणिपुर, और मणिपुर की राजधानी इम्फाल है।
नेक्स्ट राज्य है हमारा मिजोरम और मिजोरम की राजधानी आइजोल है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट राज्य है महाराष्ट्र और महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई है। नेक्स्ट राज्य हमारा मध्य प्रदेश है और मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल है। नेक्स्ट राज्य है हमारा मेघालय और मेघालय की राजधानी शिलोंग है। नेक्स्ट राज्य है हमारा नागालैंड और नागालैंड की राजधानी कोहिमा है। इसके बाद नेक्स्ट राज्य है हमारा ओडिशा और ओडिशा की राजधानी भुवनेश्वर है। नेक्स्ट राज्य है हमारा राजस्थान और राजस्थान की capital जयपुर है। नेक्स्ट राज्य है हमारा छत्तीसगढ़ और छत्तीसगढ़ की राजधानी अटल नगर हो गई है, जो कि पहले नया राजपुर थी, रायपुर थी। नेक्स्ट राज्य है हमारा सिक्किम और सिक्किम की राजधानी गंगटोक है। नेक्स्ट राज्य है हमारा त्रिपुरा और त्रिपुरा की राजधानी अगरतला है। नेक्स्ट राज्य है हमारा तेलंगाना। तेलंगाना सन दो दो जून 2014 को एक आंध्र प्रदेश से अलग होकर एक नया राज्य बना था और इसकी capital हैदराबाद है। नेक्स्ट राज्य है हमारा तमिलनाडु और तमिलनाडु की राजधानी है चेन्नई। नेक्स्ट राज्य है हमारा उत्तर प्रदेश और उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है। नेक्स्ट राज्य है हमारा उत्तराखंड। उत्तराखंड की राजधानी देहरादून है, लेकिन उत्तराखंड की समर capital गैरसैंण है। नेक्स्ट राज्य है हमारा पंजाब और पंजाब की राजधानी चंडीगढ़ है। नेक्स्ट राज्य है हमारा पश्चिम बंगाल और पश्चिम बंगाल की नई राजधानी है कोलकाता। अब हम केंद्र शासित प्रदेशों की बात करते हैं। सबसे पहला केंद्र शासित प्रदेश है हमारा अंडमान और निकोबार द्वीप समूह और इसकी राजधानी पोर्ट ब्लेयर है। हमारा नेक्स्ट केंद्र शासित प्रदेश है जम्मू और कश्मीर। जम्मू और कश्मीर पिछले साल ही जम एक नया केंद्र शासित प्रदेश बना था और इसकी राजधानी जम्मू और श्रीनगर है। हमारा नेक्स्ट केंद्र शासित प्रदेश है लद्दाख और लद्दाख की राजधानी लेह और कारगिल है। हमारा नेक्स्ट केंद्र शासित प्रदेश है दिल्ली और दिल्ली की राजधानी है नई दिल्ली। नेक्स्ट केंद्र शासित प्रदेश दादर नगर हवेली और दमन और दीव है और इसकी राजधानी दमन है। हमारा नेक्स्ट केंद्र शासित प्रदेश है लक्षद्वीप और लक्षद्वीप की राजधानी है कावारत्ती। नेक्स्ट हमारा केंद्र शासित प्रदेश है पुदुच्चेरी और पुदुचेरी की राजधानी है पौंडीचेरी। हमारा नेक्स्ट केंद्र शासित प्रदेश है चंडीगढ़ और चंडीगढ़ की राजधानी भी चंडीगढ़ है।
जो केंद्र शासित प्रदेश अभी जो आठ हैं, पहले वो सात थे, लेकिन दादर और नगर हवेली और दमन और दीव पहले उनको दोनों को मिलाकर इसको एक केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया और जम्मू और कश्मीर और लद्दाख दो नए केंद्र शासित प्रदेश पिछले साल बने थे, जिसके कारण अब इनकी संख्या आठ हो गई है। चलिए, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching this video.